दोस्तों नमसकार, गोर्णमेंट के तरफ से एक सर्विस लौंच किया गया है जिनका नाम है ए रूपी, दो अगस्त ainda किश को यह सर्विस लौंच किया गया है, और आज यह हम समझते हैं ए रूपी क्या है, उसके बाद समझेंगे यह कैसे काम करता है, तो सबसे पहले ए रू है इसके एक बार ही इस्तमाल कर सकते हैं जिस काम के लिए दिया गया है उस काम के लिए इसे एक बार ही उप्योग कर सकते हैं यह पूरी तरह से सुरक्षित है और गोपनिय है यह रुपी जिसके फोन पर आएगा जिन बेक्ति के फोन पर आएगा वही बेक्ति लावार्थी ख फर्च नहीं कर सकता है पेमेंट करने के इस नए सिस्टम में लावार्थी को इंटरनेट की सुविधा के बिना भी पेमेंट यानी पैसा टांसफर हो सकेंगे बैंक एकाउंट की जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन जिस व्यक्ति के पास आप SMS या क्यार कोड लेकर जाएंगे उस व्यक्ति के पास इंटरनेट की सुविधा होना अनिवारी है तब पेमेंट टांसफर हो पाएगा जिन व्यक्ति को आप ये वाउचर यानिक वाउचर दे रहें तब वह एलक्तोनिक वाउचर रिडिम हो पाएगा तो चलिए अब हम समझते हैं ये रूपी कैसे काम करता है उधारन के लिए यदि सरकार अपने किसी करमचारी का किसी खास अस्पताल में विशेश इलाज का खर्च उठाना चाहती है तो वह निर्धारित एक पार्टनर बेंक के जरिए निर्धारित रासी के लिए ये रूपी का वाउचर जारी कर सकेंगे जैसे कि मानिक चलिए स civic $200 LA बूक दे दे सरकार को तो यह पता चल गया है कि हम digo TTI को दिये हमके खाते में यह उनके पास पैसा पहुंच गिए लेकिन सरकार के पास यह नहीं पहुंचा है कि जिन प्रपस के लिए हम वो बेकति को या किसी लबार्थी को पैसा दिये है वह सही तरीके से यूज ऐसे मे एपता लगाया सकता है कि जिन लबार्थी को आप जिस काम के लिए उप्योग कर सकता है यां यानि कि आगर आपके कीपेड फोन है तो यहां पर इसमेस के द्वारा इवाचर आ जाएगा अगर इंड्रोइड फोन है तो आपके में क्योर कोड आ जाएगा तो चलिए हम एक उधारंग के तौर पर समझते हैं जैसे मान की चलिए आपको सरकार एक हजार का इवाचर दिया आपको बुक खरिदने के लिए तो वो जो इवाचर आप जाते हैं होटल वाले के पास होटल वाले के पास बोलते हैं कि यह मेरा एक हजार का इवाचर है आप इसे रिडीम कर दिजे और बदले में आप हमें खाना दे दिजे तो जैसे ही आप इव कोड एस्टेंद करेदा या यह वोचर वहाँ पे टाइब करेगा तो वहाँ पे नोट एक्षेप्ट बता देगा क्योंकि सरकार ने वह एक हजार का जो एख़जार का जो कि आपको जो है बुक के लिए दिया गया ना कि होटल में खाने के ले दिया गया तो जितने भी आपके book center बूस ऋन्हीं के पास इचो के लिए पैसा हो रही है जो हम पैसा दिये है वह जहां हम भेजे हैं करने के लिए भी भी खर्च हुआ यानिकि अगर हम इस वोचर को होटल की लिए जारी कि है तो वो वेक्टि होटल utam में ता सकता हैं कि blossom हम यहां पर खाद लेने के लिए जा रिकिया तो यह फर्टिलाजर खादी सब्सक्राइब का रहा है जिसकी कोट कहा जाता है इस कोड में आपका समझते हैं वाचर कौन इसू करेगा यानि की कौन बनाएगा यह वाचर तो यह रूपी को जो है MPCI ने यानि की National Payment Corporation of India के प्लोटफॉर्म के जरिए चला जाएगा जितने भी आप पेमेंट कर रहे हैं सब इनहीं के द्वारा चला जाता है MPCI के द्वारा इसके लिए MPCI ने सरकारी बेंक और प्राइवेट बेंक को टाइब किया गया है अगर किसी को कॉर्पिरेट या सरकारी एजनसी यह रूपी वाचर जारी करने हैं तो उन्हें इन पार्टनर बेंक से संपर करना होगा जो सरकारी बेंक है और प्राइवेट बेंख है तो यह इसका अई रूपी जो निकाला है सरकार ने एक नया सर्विस लॉंज्सक्या गया इससे यह पता चलता है कि सरकार जिस काम के लिए आपको वाचर देगी उसी काम को आप पुर्मता रुप से सफलता रुप से यूज कर पाएंगे तो दोस्तों अमीद करते हैं यह information काफी ज़्यादा आपको पसंद आया होगा तो इस चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे और बगलने जो बैला कहने उसे भी आप दगा दे अगर यह वीडियो आपको पसंद आये तो लाइक कर दीजे और इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेर किजे अगर इस वीडियो के रिकार्डिंग कोई सवाल या